तो गाइस कैसे आप सब यहाँ पर रियल्मी और रेड्मी की वैसे बीड हाट में न कहीं न कहीं एक ब्रैंड जो है न थोड़ा सा धुंदला पड़ता जा रहा था हम वेट कर रहे थे यह ब्रैंड कब तबाही करेगा अपने नए फोन ले कराएगा क्योंकि यह सैंसंग जो ह ही है कि हाली में जो A50S सामने आया था वो इंडिया में देखने को मिलने वाला और हो सकता है यह सक्तमबर 11 को ही आपको देखने को मिल जाये और Samsung A50s एक कफी अच्छा camera phone हो सकता है आपके लिए और Samsung के जो fans हैं उनके लिए तो definitely अगर आप एक नया phone देख रहे हैं तो वो यार Samsung के लवा देखते ही नहीं है कुछ हम भाई Samsung के बहुत बड़े fans हैं और Samsung के लवा हमें कुछ और चाहिए ही नहीं तो उनका कुछ ऐसा होता है तो भाई Samsung A50s के बारे मैं आपको जल्दी से बताता हूँ पर उससे पहले चैनल पे दो-दो giveaway चल रहे हैं एक smartphone अगर आप जीतना चाहते हो तो नीचे धूनों में जाकि giveaway में participate कर लो और यार बस इतना सा ही ठीक है इतना सा काम है और अगर आप मेरे को Instagram पे follow कर सकते हो तो बहुत महरबानी हो जाएगी क्योंकि वहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी फोटो अपडेट्स हो रहा में देता रहा दो चलो यार चलते हैं वीडियो की दरफ तेयर A50s के बार मैं बात करें तो A50 से काफी ज़्यादा है रलता मिलता सा है या मैं को बिलकु सिमिलर सा A-Series की लुक्स के साथ M-Series की लुक्स के साथ Samsung काफी जाला बदल चुका है अपनी mid range और budget range गेम में क्योंकि पहले यह जो J-Series आती थी ना कते ही कते ही बेकार सीरीज नहीं में कहूंगा पर अब जो M-Series A-Series आती है बहुत अच्छी आ रही है अब A50s और A50 में बहुत ज दिस्प्ले के पर मैं बता दूँ तो 6.4 इंचिस के डिस्प्ले होने वाली है और यह फूल एच्जी प्लस के डिस्प्ले होने वाली है और यहां पर रपको waterdrop notch दिखने को मिलने वाला है पर खास बात यह कि Super AMOLED डिस्प्ले होगी जो की बहुत ही amazing display है Samsung की display तो कोई doubt नहीं है वह या हमारी quality तो amazing होने वाली है तो हमें content देखने में बहुत जादा मजा आने वाला है तो यह आपके लिए एक बहुत बढ़िया news है कि Samsung again Super AMOLED के साथ A50S को लेकर आ रहा है और यार यार Gorilla Glass इसमें दिखने को मिलने वाला है हा सबसे बड़ा यहां पर features और display को लेकर व बोलने में update के साथ होना सा fast हो गया था और considerably अगर आप competition में देखो तो इससे fast इंडिस पे फिंगमेंट scanners आ रहे हैं तो इस बार A50S में देखते हैं यह कैसा काम कर दिया है इनोंने तो बागी यार अगर पर performance की बात करूं तो exynos 9610 same processor देखने को मिल सकता है क्योंकि यह य dedicated sg card slot लगा सकते हो दो sim के साथ तो भाई 2 geo use करो यार दो कई और भी करो dual voltage होने वाला तो यह एक अची बात है तो आपकी मर्दी है जो भी करना चाओ आप कर सकते हो और यार मेरे को ऐसे comment section में बताना आप 2 sim अगर use कर रहे हो चाए एक कर रहे हो जो भी है कौन सा वाला कर र चार्ज कर पाओगे तो मतला बभी भी 15 watt मिल रहा है मेरे को 15 watt से बहुत खेज से आती है फास चार्जर जरूर है बट यार standard है आज के टाइम पर 18 watt 15 watt मतलब दनिया था सुनके और तो बढ़र यहां पर थोड़ा सा Samsung अब इंक्रीस कर देना चाहिए बही मतलब 15 watt पर कब तक गटे कर हो गए हैं कब तक यार कब तक यहां पर मैं आपको पता हूँ अब बात करते हैं जो की सबसे मेन चीज़ है इस फोन की यहां पर पिशली वार पर triple camera सा मिसाइट देखने को मिलता था पर इस पर यहां पर triple camera सब्सक्राइब एक इस पर आपको में रहा है 48 Megapixel का sensor और यह सारे के सारे कैमराज AI के साथ आने वाले हैं तो भाई मेरे को लगता है कि Samsung ने कुछ अच्छा गाम किया है कैमराज के साथ और बाकी की सारी चीजों को देखोगे तो यह Samsung A50 है तो यह S वर्जन लाने की जरूरत थी वैसे इनको मेरे को नहीं पता A50 का कैमरा अल्रेडी काफी अच्छा था तो थोड़ा सा Xenos 9611 थोड़ा सा अगर सुनने को बलता साथ अच्छा लगता और यहां पर और कुछ देखने को मिल जाती चीज़ें बैटरी को थोड़ा सा बढ़ा देते मेरे को नहीं पता भी है इन्हों ने क्या किया है अपने A50S के साथ आप मेरे को बताओ A50S कितना अच्छा है वैसे देखा था फोन अच्छा है बड़ प्राइसिंग क्या आएगी I don't know 20,000 का यह पहले ही है फोन A50 जो लाँच हुआ था यह कितने पे लाँच होगा मेरे को आप बताओ आपकी का एकस्पेक्टेट व्राइस है क्या आप लेने वारे हो या फिर Realme XT, XT Pro Redmi Note 8 Pro जो भी है आपका अंदाजा जो आपका यहां पर पसंद मेरे को comment section में बता के और फिर मैं आपको मिलता हूँ अगले एपिसोड में तब तक अपना और प्रेशान वह लगे रखे का याल कि स्वानिंगे डाल विस टेके गाइस बबाई